टाटा मोटर्स की तरफ से गुड न्यूज़ है पावरफुल गाड़ियों की चाहत रखने वाले कस्टमर्स के लिए। अब तक की सबसे powerful premium hatchback Tata Motors द्वारा पेश कर दी गई है, जिसमें मिलने वाले हैं एडवांस फीचर्स, एडवांस लुक के साथ में पावरफुल परफॉर्मेंस भी। और टाटा मोटर्स ने अपनी प्रीमियम हैचबैक अल्ट्रोज का पावरफुल वेरिएंट altroz racer के नाम से पेश किया है, जो अब तक का सबसे स्पोर्टी वर्जन है। शानदार स्टाइल के साथ में, एडवांस इंफोटेनमेंट सिस्टम के साथ में और शानदार फीचर अपग्रेड के साथ में। और इसका मेन चेंज की बात करें तो आप देख सकते हैं इसमें मिलने वाली है जबरदस्त पावर के साथ में एडवांस इंफोटेनमेंट सिस्टम जो है 10.25 इंच का नया डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर और एक सनरूफ, और ये अब तक की सबसे पावरफुल अल्ट्रोज भी है। और इस अल्ट्रोज का लुक कुछ नेक्स्ट लेवल का होने वाला है, जैसा कि आप फील कर सकते हैं। और स्टाइल इसका रेगुलर अल्ट्रोज से बहुत ही एडवांस है, जो इसे अलग बनाता है। और इसमें वॉइस असिस्ट के साथ में इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल सनरूफ जैसा शानदार फीचर्स भी है, जो किसी भी अल्ट्रोज वेरिएंट में फर्स्ट टाइम दिया गया है। और कार का आप यहाँ पर देख सकते हैं साइड प्रोफाइल, फ्रंट प्रोफाइल। तो फ्रंट लुक की अगर बात करें तो रेगुलर अल्ट्रोज को उसकी चौड़ाई में क्रोम बार मिलता है और altroz racer को एक ऑल ब्लैक ट्रीटमेंट दिया गया है, जो बहुत ही शानदार लगता है। और केवल इतना ही नहीं, हेडलाइट्स को भी ब्लैक आउट ट्रीटमेंट दिया गया है। इसमें ब्लैक आउट रूफ और ट्विन वाइट रेसिंग स्ट्राइप्स के साथ में बॉनेट के साथ में फ्रंट फेंडर्स पर रेसर बेस भी है। और पीछे की तरफ अल्ट्रोज में शार्क फिन एंटीना के साथ में बहुत ही शानदार रियर स्पॉइलर भी है। इसके अलावा एलॉय व्हील्स का डिजाइन भी बहुत ही शानदार ऑल ब्लैक फिनिश के साथ में। और tata altroz racer में red contrast stitching, red on white stripes के साथ में new all black upholstery, hand rest पर रेसर एम्बेसिंग दी गई है। और altroz racer को नए सॉफ्टवेयर के साथ में 10.25 इंच की टच स्क्रीन यूनिट के साथ में पेश किया गया है। इसके अलावा इसमें है 7.0 इंच का digital instrument cluster, ventilated front सीटें, 6 एयरबैग, वायरलेस चार्जिंग और एयर प्योरीफायर। और अल्ट्रोज का एक मुख्य आकर्षण इसका पावर ट्रेन भी है और इसमें 1.2 लीटर का टर्बोचार्ज पेट्रोल इंजन और जो कि अब है 120 एचपी की पावर और 170 एनएम के जबरदस्त टॉर्क के साथ में, जो कि आई टर्बो की तुलना में ज़्यादा पावर देता है। और पावर अपग्रेड के साथ में altroz racer Hyundai i twenty N line जितनी पावर जनरेट करती है, जिसमें 120 एचपी की पावर 172 एनएम का टॉर्क मिलता है। और दिलचस्प बात यह कि altroz racer को आई टर्बो में पाए जाने वाले 5 स्पीड मैनुअल के बजाय 6 स्पीड मैनुअल गियर बॉक्स के साथ दिया गया है, यानी कि गियर बॉक्स में भी काफी शानदार अपग्रेड किए गए हैं।
और six speed dual clutch automatic gearbox के बारे में भी इंफॉर्मेशन निकल कर सामने आ रही है। फिलहाल बात करें, इसे ऑटो एक्सपो 2023 में शोकेस किया गया और इंडियन मार्केट में लॉन्च होने के बाद जैसा कि आप देख सकते हैं लुक वाइज, फीचर्स वाइज और पावर वाइज इसकी काफ़ी डिमांड होने वाली है। तो आपको ये टाटा मोटर्स की ऑल न्यू पेशकश कैसी लगती है कमेंट्स में लिखिए और Automobile वर्ल्ड्स की लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के।